Hello friends, welcome to Jharkhand Pariksha. ये एक्सप्लेनेशन लेक्चर है होमवर्क सीरीज टेस्ट सीरीज, जो होमवर्क सीरीज जो चल रहा है, होमवर्क सीरीज का टेस्ट और test number test number four test number four का जो है ये एक्सप्लेनेशन है। इसमें उरांव जनजाति है, उरांव जनजाति से दो टेस्ट हैं। ओके, ये आर्ट्स एंड कल्चर और स्टैटिक जीके अभी दो सीरीज चल रहा है। ओके, और एक दिन पहले आपको टॉपिक बता दिया जाता है, उसके बाद टेस्ट होता है, आप रिजल्ट देखते हैं, एनालिसिस करते हैं, उसके बाद एक्सप्लेनेशन देखते हैं। ये मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि टेस्ट के बाद ही आप एक्सप्लेनेशन देख रहे होंगे। जिन्होंने इनरोल नहीं किया है तो उनके लिए पीडीएफ है, पूरा क्वेश्चन का पीडीएफ है विद एक्सप्लेनेशन, और ये लेक्चर है। ओके, तो मोर देन सफिशिएंट है और नाम मात्र फी है ट्वेंटी फाइव रुपीज़। तो जो सक्षम नहीं है वो एक्सप्लेनेशन और पीडीएफ से काम चलाएं। ओके, काफ़ी ज़्यादा इससे फ़ायदा मिलने वाला है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है, उरांव जनजाति में पुरुषों के द्वारा पहने जाने वाले वस्त्र को क्या कहते हैं? अब ये जो वस्त्र है ये अलग टॉपिक है, इसमें जो है जानना होता है कि किस तरह के ट्राइब में किस तरह के किस तरह के पहनावे को क्या-क्या नाम दिया गया है। जैसे कि हम लोग अगर उरांव ट्राइब की बात करें तो उरांव ट्राइब में पुरुषों की खासकर तो किसी फेस्टिवल में ये जिस पहनावे को पहनते हैं उसको केरैया बोला जाता है। क्या बोला जाता है? केरैया बोला जाता है। उसी तरह से महिलाओं के द्वारा जो पोशाक पहना जाता है उरांव जनजाति में उसको बोलते हैं खनरिया। क्या बोलते हैं उसको? खनरिया। और खनरिया को ही परैया बोला जाता है, खनरिया को ही परैया बोला जाता है। तो केरैया और परैया, ठीक है, ये हो गया। इसके पहले हम लोगों ने संथाल ट्राइब पढ़ा है, तो संथाल ट्राइब में सिर्फ संथाल ट्राइब की बात नहीं हो रही है, आपने देखा होगा कि जो पगड़ी और लुंगी पहना जाता है तो इसका भी एक नाम है, सिंपली पगड़ी या फिर लुंगी नहीं बोलते हैं। ओके, तो पगड़ी जो होता है, पगड़ी को क्या बोलते हैं? पगड़ी को बोला जाता है दहड़ी, पगड़ी को बोला जाता है दहड़ी। और जो लुंगी होता है इसको बोला जाता है पटका। क्या बोला जाता है? पटका बोला जाता है। ठीक है, इसी में संथाल में ही महिलाओं के द्वारा एक पोशाक पहना जाता है, उसको बोलते हैं पांची। तो पांची क्या है? कमर के ऊपर जो पोशाक है उसको पांची बोलते हैं, कमर के नीचे जो पोशाक है उसको बोलते हैं पाढ़ान। क्या बोलते हैं इसको? पाढ़ान बोलते हैं। तो ये सब आपको नाम याद होना चाहिए। तो उरांव ट्राइब में पुरुषों के द्वारा जो पोशाक पहना जाता है उसको बोलते हैं केरैया। ऑप्शन ए केरैया इसका आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट, इनमें से कौन सा नृत्य उरांव जनजाति में प्रमुख माना जाता है? ये जो पाइका नृत्य है इसमें क्या है, ये युद्ध युद्ध रस को जो है ये रिप्रेजेंट करता है। ओके, ओज पूर्ण नृत्य है ये, और इसमें सैनिक वैस सैनिक वेशभूषा धारण करके नृत्य किया जाता है, पुरुष प्रधान ये नृत्य है। ओके, इसमें मैंने आपको बताया था कि ये जो पगड़ी होता है तो पगड़ी में इस तरह से जो फूल जैसा होता है ना, तो ये या तो मोर का रहेगा या पंख का रहेगा या फिर कपड़ा का रह सकता है, तो इसको बोलते हैं कलगी। तो ये कलगी पहना जाना अनिवार्य है जब पाइका नृत्य किया जाए, ठीक है। और 1987 में पाइका नृत्य का रिप्रेजेंटेशन डॉक्टर रामदयाल मुंडा ने किया था विदेश में, ठीक है। इसके बाद ये जो नटुआ नृत्य है, नटुआ नृत्य में क्या होता है, इसमें ये जो पंचपरगनिया वाला क्षेत्र है वहाँ फेमस है। पंचपरगनिया कहने का मतलब क्या हो गया, राहे बोंडो सिल्ली तमाड़ सोना, तो वहाँ जो है ये फेमस है। और ये पुरुष प्रधान नृत्य है, पुरुष प्रधान नृत्य है। इसमें पुरुषों के द्वारा स्त्री वेशभूषा धारण किया जाता है, पुरुषों के द्वारा स्त्री वेशभूषा धारण किया जाता है। ठड़िया जो है ये खड़े होके और राउंड किया जाता है, ठीक है, खड़ा होकर ये नृत्य किया जाता है, तो इसीलिए इसका नाम ठड़िया है। बोलते हैं ना ठाड़, ठाड़ मतलब खड़ा होना, तो ये ठड़िया नृत्य है। और जदुर जो है ये उरांव में फेमस है। जदुर जो है ये उरांव का प्रमुख नृत्य है और इसमें ये सामूहिक नृत्य है। ये जो है सामूहिक नृत्य है, मतलब कि महिलाओं के द्वारा और पुरुषों के द्वारा, दोनों के द्वारा जो है ये किया जाएगा। और वृत्ताकार एक सर्कल बनाया जाता है डांस करते हुए, इसी को नीर सुसंको भी बोलते हैं, इसी को नीर सुसंको बोला जाता है, नीर सुसंको इसी को बोला जाता है, ठीक है। उरांव जनजाति के लिए जदूर भी इंपॉर्टेंट है और जतरा भी इंपॉर्टेंट है। जतरा भी कुछ हद तक जदूर जैसा ही है। ओके, बस ये आप याद रखिए कि जो जदूर नृत्य है ये मातृभूमि के प्रति आदर को रिप्रेजेंट करता है। ओके, तो यहाँ पर ऑप्शन बी जदूर हो जाएगा। नेक्स्ट, उरांव जनजाति में दौराहा सेंद्रा कब करते हैं? सेंद्रा का मतलब क्या हो गया? सेंद्रा का मतलब हो गया हंट, है ना, शिकार। तो अब इसमें क्या है कि अलग-अलग टाइम में जो शिकार किया जाता है उसका अलग-अलग नाम है। जैसे कि फागुन के समय, फागुन माह जो होता है, तो फागुन के समय जो सेंद्रा किया जाता है उसको बोलते हैं फागु सेंद्रा। क्या बोलते हैं उसको? फागु सेंद्रा बोलते हैं। ओके, उसके बाद वैसाख के समय, वैसाख के समय जो शिकार किया जाता है इसको बोलते हैं बीसू सेंद्रा, इसको बोलते हैं बीसू सेंद्रा, ठीक है, ये हो गया। और गर्मी के समय में जेठ का जब महीना होता है और बरसात की जस्ट स्टार्टिंग होती है तो उस समय जो सेंद्रा किया जाता है, मतलब जो शिकार किया जाता है, इसको बोलते हैं जेठ सेंद्रा। ये हो गया। ये तो अलग-अलग टाइम में जो शिकार किया जा रहा है तो उसका नाम हो गया। अनौपचारिक रूप से, है ना, अनौपचारिक रूप से किसी भी टाइम में जो शिकार किया जाए उसको बोलते हैं दौराहा सेंद्रा।
ओके, दौराहा सेंद्रा, इसका कोई टाइम फिक्स नहीं है, इसका जो है टाइम फिक्स नहीं है, ठीक है। तो दौराहा सेंद्रा जो होता है, वैशाख वाला बिसु हो गया, फागुन वाला फागु हो गया, वर्षा ऋतु वाला जेठ सेंद्रा हो गया, इनमें से कोई नहीं, इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, उरांव जनजाति में सरहुल पर्व को क्या कहा जाता है? सरहुल पर्व जो है ये हमेशा क्वेश्चन इससे आता ही आता है। ये प्रकृति का त्योहार माना जाता है, फूलों का त्योहार भी इसे कहते हैं। इस बार सेवंथ jpsc में ये आया था, फूलों का त्योहार भी इसको कहा जाता है। और जनजातियों की सबसे बड़ी जो फेस्टिवल है, सबसे बड़ा जो फेस्टिवल है, ये सरहुल ही है। ओके, जनजातियों की सबसे बड़ी फेस्टिवल, ओके, ये आपको याद होना चाहिए। अब सरहुल जो है ये तीन चार दिन का जो है फेस्टिवल होता है। अलग-अलग ट्राइब में इसका अलग-अलग नाम है, अलग-अलग ट्राइब में इसका अलग-अलग नाम है। जैसे कि इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा है संथाल ट्राइब, तो संथाल ट्राइब में सरहुल को क्या बोलते हैं? सरहुल को बोला जाता है बापर्व, बापर्व बोला जाता है। इसके बाद उरांव ट्राइब में सरहुल को क्या बोला जाता है? इसको बोलते हैं खद्दी, खद्दी बोला जाता है। फिर मुंडा में सरहुल को ये सरहुल ही बोला जाता है, सरहुल ही बोलते हैं, ठीक है। खड़िया में जो है जकोर बोला जाता है। ये कब मनाया जाता है सरहुल, ये भी इंपॉर्टेंट है। ये जो है चैत माह में मनाया जाता है, टाइम आ ही गया है। और शुक्ल पक्ष, शुक्ल पक्ष, शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष होता है ना, जब पूर्णिमा होने वाला है तो कृष्ण पक्ष, जब अमा, ये जब पूर्णिमा होने वाला है तो शुक्ल पक्ष, और जब ये अमावस्या होने वाला है, क्या मैंने बोला, जब पूर्णिमा होने वाला है तो शुक्ल पक्ष, और जब अमावस्या होने वाला, होने वाला है तो कृष्ण पक्ष, ठीक है। तो शुक्ल पक्ष का तृतीया जो है, तृतीया जो है मतलब अमावस्या के तीन दिन बाद, ठीक है, तृतीया जो है उस समय ये मनाया जाता है। तो यहाँ पर उरांव में सरहुल को खद्दी बोला जाता है, ऑप्शन सी। ये जो बाहा देख रहे हैं, ये बाहा होली के इक्विवेलेंट एक फेस्टिवल है जिसमें जल, शुद्ध जल के द्वारा होली खेली जाती है। नेक्स्ट, उरांव जनजाति में पसरी का संबंध किससे है? पसरी का संबंध किससे है? पसरी का संबंध किससे है? जैसे कोई व्यक्ति है, ठीक है, कोई व्यक्ति है, अब किसी घर में ये कोई काम कर रहा है, ये कोई काम कर रहा है, अब बदले में इसको पैसा नहीं मिलेगा, ठीक है, बदले में इसको पैसा नहीं मिलेगा, इसे काम के रूप में ही कुछ मदद कर दी जाएगी, ठीक है, काम के रूप में ही इसको मदद दे दी जाएगी। हो सकता है कि इसने इस घर में काम किया तो इसके घर में अगर कोई बैल गाय है तो ये इन्हें दे दिया जाएगा कि आपको खेत जुतवाना है तो आप ले जाइए इस तरह से, या कोई मशीन है दे दिया जाएगा। तो इस तरह से जो होता है ये एक्सचेंज ऑफ वर्क कहलाता है, एक्सचेंज ऑफ वर्क कहलाता है, मतलब काम के बदले पैसा नहीं दिया जा रहा है, काम के बदले काम दिया जा रहा है, इसी को बोलते हैं मेहनत का विनिमय। ओके, तो ये बहुत पहले से चला आ रहा है, हड़प्पा के समय से ही ये चला आ रहा है। तो इसका आंसर ऑप्शन सी मेहनत का विनिमय हो जाएगा। ओके, और भुईहर जो है, जैसे स्टार्टिंग में जब मुंडा ट्राइब आपने पढ़ा, ये हिस्ट्री में पढ़ाया गया था, तो उसमें क्या था कि जो जंगल वाले क्षेत्र थे उसको जो है पूरा क्लीन करके खेती लायक जमीन बनाया गया, रहने लायक जमीन बनाया गया, तो उसको खूंट कट्टी बोला गया। क्या बोला गया? खूंट कट्टी बोला गया जमीन को। उसी तरह से उरांव ट्राइब हो जनजाति के बाद आते हैं, मुंडा आता है, फिर हो आता है, फिर उरांव आता है, उसके बाद पहाड़िया आता है, ठीक है। तो उरांव ट्राइब जब यहाँ पर आते हैं, मुंडा के बताए हुए रास्ते, मुंडा के द्वारा खोजे गए रास्ते के द्वारा ही ये झारखंड में इनका प्रवेश होता है। तो जब ये आते हैं तो इनके द्वारा जो जंगलों को साफ करके रहने युक्त जो भूमि तैयार की जाती है उसी को बोलते हैं भूइहर जमीन। ओके, और ये पूरा का पूरा गांव भूइहर गांव कहलाएगा, ठीक है। ऑप्शन सी मेहनत का विनिमय हो जाएगा। नेक्स्ट, उरांव जनजाति में प्रमुख देवता कौन है? उरांव जनजाति में जो प्रमुख देवता है ये कौन है? देखिए सिंगबोंगा जो है ये सभी सूर्य के इक्विवेलेंट है। जितने भी जितने भी प्रमुख देवता होते हैं किसी भी ट्राइब में वो सूर्य के इक्विवेलेंट ही होते हैं। तो सिंगबोंगा जो है ये सूर्य के इक्विवेलेंट है। इसमें संथाल हम लोगों ने पढ़ रखा है, तो संथाल में जो प्रमुख देवता है वो सिंगबोंगा है। लेकिन वही अगर हम लोग उरांव की बात करें तो जो प्रमुख देवता है वो धर्मेश हो जाएगा। और संथाल में सिंगबोंगा को ठाकुर देव के नाम से भी संबोधित किया जाता है, ठाकुर देव के नाम से भी संबोधित किया जाता है, ठीक है। सिंपली ठाकुर होगा, ठाकुर देव नहीं होगा, सिंपली ठाकुर होगा, ठीक ना, सिंपली ठाकुर होगा। ये हो गया। और धर्मेश में वही चीज उरांव हो जाएगा, धर्मेश में क्या हो जाएगा? उरांव हो जाएगा, या फिर इसको जो है धर्मी के नाम से भी संबोधित किया जाता है। ये हो गया। कुछ और भी हैं, जैसे कि अगर हम लोग देखें ग्राम देवता है ना, ग्राम देवता, तो ग्राम देवता में क्या है, इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा है संथाल, तो संथाल ट्राइब में जो ग्राम देवता होते हैं उनको क्या बोला जाता है? जाहिर एरा। और इनका जो निवास स्थान होता है ये जाहिर थान होता है, जो कि सखुआ या महुआ पेड़ से घिरा हुआ होता है। लेकिन यही चीज अगर उरांव में देखा जाए तो उरांव में जो ग्राम देवता होते हैं इनको बोला जाता है ठाकुर देव। क्या बोला जाता है? ठाकुर देव बोला जाता है, ठीक है। इसमें जो पहाड़ देवता होते हैं उनको मरांग बुरु बोला जाता है। ये दोनों में है, मतलब उरांव में भी और संथाल में भी। बस ध्यान रखना है कि मरांग बुरु जो है ये संथाल में दूसरे प्रमुख देवता हैं, दूसरे प्रमुख देवता हैं, ठीक है। उरांव में एक दो और हैं, जैसे कि कुल देवता जो होते हैं इनको बोला जाता है पूर्वज आत्मा, पूर्वज जातमा, ये हो गया। ये क्या हो गया? ये कुल देवता हो गए, ये जो है कुल देवता हो गए। इसके बाद जो सीमांत देवता है उनको ढेवार बोला जाता है, ठीक है। तो जो प्रमुख देवता है ये धर्मेश हो जाएगा। नेक्स्ट, उरांव जनजाति में ग्राम देवता किन्हें कहा जाता है? तो धर्मेश जो है ये सबसे प्रमुख है, मतलब सूर्य के इक्विवेलेंट है, इन्हीं को धर्मी ही कहा जाता है। मरांग बुरु जो है, ये ज्यादा थोड़ा ठीक हो गया ना इसको, मरांग बुरु जो है ये पहाड़ देवता है। ये क्या है? ये जो है पहाड़ देवता है। दोनों में, संथाल में भी है, उरांव में भी है। जैसे जैसे ट्राइब कंप्लीट करते चलेंगे हम लोग सभी के बारे में जानेंगे, ठीक ना। तो पहाड़ देवता मरांग बोरू, लेकिन संथाल में ये दूसरे प्रमुख देवता हैं। ओके, ठाकुर देव जो हैं ये ग्राम देवता हैं, किसमें? उरांव में। लेकिन वही संथाल की बात की जाए तो जाहिर जाहिर एरा हो जाते हैं ग्राम देवता। ओके, तो यहाँ पर जो ग्राम देवता है उनको ठाकुर देव बोला जाता है उरांव जनजाति में। नेक्स्ट, गांव के कल्याण के लिए कौन सी पूजा की जाती है उरांव जनजाति के द्वारा? तो देखिए सोहराई जो है ये बहुत सारे ट्राइब के द्वारा मनाया जाता है, लेकिन ये किसका प्रमुख फेस्टिवल है? ये जो है प्रमुख फेस्टिवल है संथाल का। ओके, पशुओं की पूजा की जाती है, दीपावली के जस्ट बाद इसको मनाया जाता है। खद्दी क्या है? ये सरहुल को बोलते हैं। खद्दी जो है सरहुल को बोलते हैं, किसमें? उरांव जनजाति में। ओके, उरांव जनजाति में। भेलवा पूजा और गोरैया पूजा। तो भेलवा पूजा जो होता है ये जब फसल की रोपनी की जाती है उस समय ये मनाया जाता है, फसल रोपनी के समय। और गांव के कल्याण के लिए गौरैया पूजा किया जाता है। गांव के कल्याण के लिए, गांव के कल्याण के लिए गौरैया पूजा किया जाता है। ओके, इसका आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पूछ रहा है गांव के कल्याण के लिए, ऑप्शन डी गौरैया पूजा। नेक्स्ट, उरांव जनजाति में पूर्वजों की आत्मा के निवास स्थान को क्या कहते हैं? अच्छा, यहाँ बहुत सारे कंफ्यूजन होगा आपको, मैं बता रहा हूँ। देखिए इसमें क्या है कि जो पूर्वज की आत्मा जहां निवास करती है उसको बोला जाता है शासन। ये अलग वर्ड हो गया, ठीक है। पूर्वज की आत्मा जहां निवास करती है उसको बोलते हैं शासन। और एक गोत्र के जितने लोग, जितने लोगों की मृत्यु हुई है उनके हड्डियों को क्या बोला जाता है? गोत्र खुंदी। गोत्र खुंदी, ये हो गया। अब क्या किया जाता है कि गोत्र खुंदी को नदी में निक्षेपित, प्रवाहित किया जाता है, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस होता है, ये जो प्रोसेस होता है मतलब गोत्र खुंदी को नदी में प्रवाहित करने का जो प्रोसेस होता है इसी को बोलते हैं हड़बोरा संस्कार। हड़बोरा संस्कार बोलते हैं। ओके, ये हो गया। तो गोत्र खुंदी ये शासन क्या हो गया? शासन जो है ये निवास स्थान है पूर्वज के आत्माओं का। गोत्र खुंदी क्या है? ये हड्डी है, एक गोत्र के जितने लोगों की मृत्यु हुई है, ओके, उनकी अस्थियां हैं। ओके, और इन अस्थियों को नदी में निक्षेपित करने का जो प्रोसेस है उसी को बोलते हैं हड़बोरा संस्कार।
ओके, नदी में प्रवाहित कह लीजिए या निक्षेपित कह लीजिए, ये हो गया। अब क्या है कि जब निक्षेपित किया जाता है नदियों में तो ऐसी मान्यता है कि ये जितने भी अस्थियों का प्रवाह, ये अस्थियों को प्रवाहित किया जा रहा है, उनकी आत्माओं का मिलन होता है पूर्वज की आत्मा से। ओके, मतलब कहने का कि हड़बोरा संस्कार के बाद, हड़बोरा संस्कार के बाद क्या होता है, आत्माओं का, आत्माओं का मिलन होता है। ठीक है, आत्माओं का मिलन होता है पूर्वज की आत्मा से। तो इसी को बोलते हैं कोहा बेंजा। मतलब ये एक प्रोसेस है। कोहा बेंजा क्या है, प्रोसेस है, और इस, इस प्रोसेस में आत्माओं का मिलन हो रहा है पूर्वज की आत्माओं से। ठीक है, तो यहाँ पर अखड़ा जो है, अखड़ा का मतलब क्या हो गया, यहाँ पर सांस्कृतिक समारोह का आयोजन किया जाता है, शासन में पूर्वज की आत्माओं का निवास होता है, सरना में पूजा किया जाता है, और पंचोरा क्या होता है, पंचायत होता है उरांव जनजाति में, और पंचायत व्यवस्था को पढ़ा शासन व्यवस्था बोला जाता है। तो यहाँ पर इसका आंसर ऑप्शन बी शासन हो जाएगा। नेक्स्ट, उरांव जनजाति में किसी की मृत्यु के पश्चात आत्मा का मिलन जब पूर्वजों की आत्मा से होती है तो उसे क्या कहते हैं? तो देखिए हड़बोरा संस्कार क्या है, ये प्रोसेस है, ये प्रोसेस है, और इस प्रोसेस में क्या होता है कि जो गोत्र खुंदी है, गोत्र खुंदी कहने का मतलब क्या हो गया कि एक गोत्र के जितने लोगों की मृत्यु हुई है उनकी हड्डियां, उनकी हड्डियों को, ये हड्डियां जो है, अस्थियां जो है, उनको गोत्र खुंदी बोला जाता है और इनको निक्षेपित किया जाता है नदी में। इस प्रोसेस को बोलते हैं हड़बोरा संस्कार। गोत्र खुंदी क्या हो गया, ये अस्थियां हो गया, अस्थियां हैं किसकी, एक गोत्र के जितने लोगों की मृत्यु हुई है उनको एकत्रित करके आ, एक साथ जो है हड़बोरा संस्कार का आयोजन किया जाता है, तो उसी को बोलते हैं गोत्र खुंदी, जो अस्थियों का संकलन किया गया है। ठीक है, ये हो गया। कोहा बेंजा क्या है, ये भी एक प्रोसेस है और इसमें मीटिंग होता है। किसका मीटिंग होता है, अभी जो गोत्र खुंदी है इनका, इनका जो निक्षेपण किया गया तो इनकी आत्माओं का मिलन होगा पूर्वज की आत्माओं से, इसी को बोलते हैं कोहा बेंजा। ठीक है, तो यहाँ पर आत्मा का जो मिलन होता है इसको क्या बोलते हैं, कोहा बेंजा बोलते हैं। तो हल्का फुल्का जो है डाउट हो सकता है, कंसेप्ट क्लियर होगा तो कहीं कोई डाउट नहीं होगा। नेक्स्ट, जादू टोना करने वाले व्यक्ति को क्या कहा जाता है? तो जो जादू टोना करते हैं उनको माटी कहा जाता है, माटी कहा जाता है जो जादू टोना करते हैं उरांव में, है ना, उरांव में जो जादू टोना करते हैं उनको माटी बोला जाता है। लेकिन यही चीज अगर मुंडा की बात की जाए तो उनको देवड़ा बोला जाता है। ओके, जादू टोना करने वाले को, जादू टोना करने वाले व्यक्तियों को, ठीक है। अब ये पाहन जो होते हैं ये क्या है, धार्मिक प्रधान है, धार्मिक प्रधान है। पुजार इनके असिस्टेंट होते हैं, बैगा इनके असिस्टेंट होते हैं पाहन के, ओके, जिनको वैद्या भी बोलते हैं, वैज्ञा भी बोलते हैं, ठीक है। संथाल में नायके होते हैं, उरांव में पाहन है, असिस्टेंट पुजार हो गया, बैगा हो गया, ठीक है, तो ये हो गया। तो इसका आंसर ऑप्शन बी माटी हो जाएगा। नेक्स्ट, धुमकुड़िया के अधिकारियों को चुनने या बदलने के लिए किस समारोह का आयोजन किया जाता है? देखिए हर तीन वर्ष में क्या होता है, एडमिशन होता है, और एडमिशन जो होता है वो तीन तरह का मेंबर इसमें आता है। एक बिल्कुल फ्रेश होता है, एक बिल्कुल फ्रेश मेंबर होता है जिसको बोलते हैं पूना जोखर। क्या बोलते हैं? पूना जोखर, मतलब ये फर्स्ट टाइम एडमिशन ले रहा है। एक होता है कि तीन साल हो गया है, तीन साल पुराना है, इसको बोलेंगे मांझ जोकर। और एक जो है तीन साल से भी ज्यादा है तो इसको बोलेंगे हम लोग कोहा जोकर। क्या बोलेंगे? कोहा जोकर। इनका एडमिशन हुआ, साथ ही साथ ये इसके जितने भी अधिकारी हैं धुमकुड़िया के, चाहे पुरुषों, पुरुष के लिए जोंक एड़प्पा की बात की जाए या महिलाओं के लिए पेल एड़प्पा की बात की जाए, तो जो ऑफिसर्स हैं, जो अधिकारी हैं, उनका भी चुनाव होता है हर तीन साल में। तो इसके लिए मुखिया हंडी का आयोजन किया जाता है, ओके। और ये जो एडमिशन हो रहा है नए सदस्य का, तो इसके लिए दीक्षा समारोह का आयोजन होता है। सहियारो क्या हो गया, हर तीन साल में जो लड़के होते हैं वो लार या फिर संगी चुनते हैं, ठीक है। और जो लड़कियां होती हैं ये करमडार या फिर गोई चुनती हैं। और लड़के की जो पत्नियां हैं वो आपस में लारिन या संगनी कहलाती हैं। तो ये सहिया चुनने का प्रोसेस हो गया, ऑप्शन सी मुखिया हंडी। नेक्स्ट, उरांव जनजाति में डिहवार किस देवता को कहा जाता है? पहाड़ देवता जो होते हैं ये मरांग बुरु हो गए, ये मरांग बुरु हो गए। और संथाल में ये दूसरे प्रमुख देवता हैं, ठीक है। ग्राम देवता जो हैं ये ठाकुर देव हैं, ठाकुर देव हैं किसमें? उरांव में। संथाल में जाहिर एरा है, ओके। सीमांत देवता एक होता है कुल देवता, एक होता है सीमांत देवता, ठीक है। सीमांत कहने का मतलब है जैसे गांव हो गया, ठीक है, तो गांव का जो ये बाउंड्री होता है, तो इस बाउंड्री पर इस इन देवता का निवास होता है और ये गांव को जो है दूसरे गांव के समस्याओं से, ओके, ये रक्षा करता है। तो ये जो सीमांत देवता होता है ये इसको, इनको बोलते हैं डीहवार, इनको बोलते हैं डीहवार। और कुल देवता जो होते हैं इनको बोलते हैं पूर्वजात्मा, ओके। तो डीहवार जो है ये सीमांत देवता है। इसके बाद क्या है कि जंगलों को साफ करके जिस भूमि को रहने लायक या फिर कृषि के लायक बनाया गया उसको भूइहर भूमि बोलते हैं। जब हम लोग उरांव जनजाति की बात करेंगे, लेकिन यही चीज हो जाएगा खूंटकट्टी भूमि अगर हम लोग बात करेंगे मुंडा जनजाति के लिए। अखड़ा क्या है, सांस्कृतिक समारोह यहाँ पर होता है। ग्राम पंचायत को पंचौरा बोलते हैं और शासन व्यवस्था को पढ़ा शासन व्यवस्था बोलते हैं। अब ये पंचौरा जो है पढ़ा भी कहलाता है, ठीक है, पढ़ा भी इसको बोलते हैं, पढ़ा कहलाता है, इसका ध्यान रखना है। अब एक से ज़्यादा, एक से ज़्यादा जो पढ़ा बनता है तो उसको क्या बोलते हैं? यहाँ पर कुछ मिस्टेक हुआ क्या? देखिए, पढ़ा जो शासन व्यवस्था है, पढ़ा जो शासन व्यवस्था है, तो इसमें क्या होता है कि ग्राम जो है, ग्राम पंचायत को पंचोरा बोलते हैं, ठीक है। ग्राम पंचायत को क्या बोलते हैं? पंचोरा बोलते हैं, ठीक है। ग्राम पंचायत क्या हो गया? पंचोरा हो गया। और पंचोरा जो है, बहुत सारे पंचोरा के मिलने के बाद पढ़ा बनता है, ठीक है। जिसका ग्राम का हेड हो गया महतो, ग्राम का हेड कौन हो गया? महतो हो गया। बहुत सारे ग्राम, इसमें पांच ग्राम हो गया, सात गांव को मिलाकर, ग्यारह गांव को मिलाकर, ऐसे करके पढ़ा बनता है, ठीक है। वो अलग हो गया, तो ग्राम पंचायत पंचोरा कहलाता है। इसका आंसर भुइयार भूमि हो जाएगा। नेक्स्ट, धुमकुड़िया के जोंक एड़प्पा के मुखिया को क्या कहते हैं? देखिए, एक होता है जोंक एड़प्पा, जोंक एड़प्पा, एड़प्पा ऐसे नहीं लिखाता है, ये ऐसे लिखाता है, है ना, एड़प्पा। और एक होता है पेल एड़प्पा, ओके, पेल एड़प्पा। तो ये जो है ये लड़कों के लिए है और ये लड़कियों के लिए है, ये लड़कियों के लिए। इसका जो संचालक होता है इसको बोलते हैं क्या? इसको बोलते हैं धांगर महतो। क्या बोलते हैं? धांगर महतो। और पेल एड़प्पा का जो संचालक होता है इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं बड़की धांगरीन, बड़की धांगरीन। जोंक एड़प्पा को ही धांगर कुड़िया के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, इसलिए धांगर महतो है यहाँ पर। तो जोंक एड़प्पा का जो मुखिया उसको धांगर महतो कहते हैं। यहाँ पर सी में धांगर महतो हो जाएगा, ऑप्शन सी। कोतवार क्या होता है? धांगर महतो को असिस्टेंट, ये धांगर महतो का असिस्टेंट होता है। धांगल धांगर कुड़िया क्या होता है? ये जोंक एड़प्पा का ही दूसरा नाम है। क्या है? जोंक एड़प्पा का ही दूसरा नाम है। धांगर महतो इसका संचालक हो गया, बड़की धांगरीन पेलड़प्पा की संचालक हो गई। ओके, तो यहाँ पर इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। तो ये पंद्रह क्वेश्चन थे। इस तरह से दो टेस्ट उरांव का कंप्लीट हो गया, अभी तक चार टेस्ट का एक्सप्लेनेशन आ चुका है और मैं कोशिश करूंगा कि एक से दो दिन में पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन ये अवेलेबल हो जाए, ठीक है, क्योंकि टेस्ट में मेहनत नहीं लगता, मेहनत लगता है एक्सप्लेनेशन में। पूरा कंटेंट तैयार करना पड़ता है, नोट्स तैयार करना पड़ता है, क्या आपको बताना है क्या नहीं बताना है, ठीक है। तो आप इसको अटेम्प्ट किया कीजिए टेस्ट को, उसके बाद ही एक्सप्लेनेशन लेक्चर देखिएगा। और अगर आपने इनरोल नहीं किया तो कर लीजिए, ज़्यादा है नहीं, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ है, नाम मात्र का है। और नहीं कर पाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, PDF free of cost available रहेगा एप्लीकेशन में, आप वहां से देख सकते हैं। एक्सप्लेनेशन भी फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल रहेगा, आप उसको देखा कीजिए। टॉपिक एक दिन पहले बता दिया जाता है, इससे बढ़िया किसी टॉपिक की तैयारी नहीं हो सकती है। ओके, तो बहुत ही ये अच्छा मेथड है प्रिपेयर करने के लिए jssc, jpsc या फिर किसी भी एग्जाम के लिए। ओके, तो यहाँ मेनली हम लोगों ने jssc, jpsc को फोकस किया है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you for watching Jharkhand Pariksha.